Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों, graphical method of solution of a pair of linear equation जो कि class ten N C R T based है, हम लोग इसको कंसेप्ट को समझेंगे और इसके क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों बात करते हैं हम लोग यहाँ पर एक पर्टिकुलर टेबल की, जो ये टेबल हमें क्या इंडिकेशन करती है। तो आप यहाँ देखते हैं, यहाँ पे आपको एक टेबल दिख रही है जहाँ पर serial number, pair of lines and particular ratio and compare the ratio and graphical representation and algebraic interpretation लिखा हुआ है। तो अगर आप यहाँ पे देखते हैं और यहाँ पे दो इक्वेशन मानते हैं, इक्वेशन वन इक्वेशन टू, तो यहाँ पर अगर हम A one upon A two यानी एक्स वाला जो टर्म है यहाँ पर A one upon A two, फिर B one upon B two यानी वाई वाला term B one upon B two और सी वाला टर्म यानी न्यूमेरिक वाला that is C one upon C two. तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक रेशियो दिखाई देता है कि A one upon A two जो कि नॉट इक्वल टू है B one upon B two. अगर ये कंडीशन आती है कि A one upon A two not equal to B one B two, तो आपको ध्यान रखना है कि ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में आपका इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी और साथ ही साथ एग्जैक्टली ये वन सोल्यूशन या यूनिक सोल्यूशन होगा। तो आप ये ध्यान रखना है A one upon A two not equal to B one upon B two, इसका रिजल्ट मतलब इंटरसेक्टिंग लाइंस और यहाँ पर exactly one unique solution, exactly one solution या यूनिक सोल्यूशन। सेकंड की बात करते हैं यहाँ पर, तो A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यहाँ पे जो रेशियो लाइंस है ये तीनों इक्वल है, यानी A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. तो यहाँ पे जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आता है हमारा कोइंसिडेंट लाइंस आता है और ये that means यहाँ पे अलजेब्रिक जो इंटरप्रिटेशन की बात करते हैं यहाँ पर infinitely many solution, infinitely many solution कब कंडीशन होगी, जब यहाँ पर A one upon A two, B one upon B two, C one upon C two ये आपस में बराबर होंगे, तो ये हमारा जो रिजल्ट आएगा यहाँ पर इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन। इसके साथ ही साथ जब यहाँ पर A one upon A two not equal to B one upon B two है, तो यहाँ पर हमारा आएगा intersecting line exactly one solution, coincident line infinitely many solution. Third वाले में अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ ध्यान से दिखाई देगा कि A one upon A two B one upon B two के इक्वल टू तो है, but C one upon C two के नॉट इक्वल टू है। तो दैट मीन्स ये हमारा क्या हो जाएगा, पैरेलल लाइन्स होंगे और इनका कोई सोल्यूशन नहीं होगा। तो ये कंडीशन का याद रखना है, कंपेयर द रेशियो में A one upon A two not equal to B one upon B two, that means intersecting line exactly one solution. A one upon A two, B one upon B two, C one C two C two तीनों बराबर होते हैं, तो ये कॉन्सिडेंट लाइंस और इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन।
एंड थर्ड वाले में a one upon a two equal to b one upon b two not equal to c one upon c two, तो ये हमारा पैरेलल लाइन्स होगा और there have a no solution. आगे बात करते हैं तो हमने बताया जैसे कि इक्वेशन को किस तरह रिप्रेजेंट करते हैं, इस तरह से लिखेंगे आपको a one upon a one x plus b one y plus c one बराबर ज़ीरो, इस तरह से a two x plus b two y plus c two बराबर ज़ीरो। फर्स्ट में इंटरसेक्टिंग लाइन की बात करते हैं तो a one upon a two not equal to b one upon b two, इसी तरह से कॉन्साइडेंट लाइन यानी b one a one upon a two b one upon b two c one upon c two and parallel line जो कि a one upon a two equal to b one upon b two not equal to c one upon c two. In fact the converse is also true for any pair of lines. हम लोग easily you can verify them by considering some more example by yourself. तो यहाँ पे आप देख सकते हो this was the equation, equation number one, equation number two. यहाँ से x plus three y बराबर सिक्स है और two x minus three y बराबर ट्वेल्व लिखा है। तो यहाँ से हम लोगों ने y के टर्म में इक्वेशन पुट कर दी six minus x upon three, तो x के लिए पुट करेंगे ज़ीरो तो हमारा आएगा टू, तो x के लिए पुट करेंगे सिक्स तो आएगी ज़ीरो। इस तरह से इस वाले में पुट करेंगे तो y को लिखेंगे इस तरह से two x minus twelve upon three, तो x बराबर ज़ीरो पुट करने पर माइनस फोर और x बराबर थ्री पुट करने पर माइनस टू। अब यहाँ पे हमें पॉइंट्स मिल गए, फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट, इस तरह से इस इक्वेशन के लिए फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट। अब इसको हम लोग प्लॉट करेंगे। जब हम लोग प्लॉट करते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हो first line equation of line जो है ये है हमारी, सेकंड इक्वेशन ऑफ लाइन ये है। तो यहाँ पे हमें एक पॉइंट रिलेशन पॉइंट मिल रहा है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिल रहा है जो कि क्या है सिक्स कॉमा ज़ीरो। तो we observe that there is a point B six comma zero common to both the lines A B and P Q. So the solution of pair of linear equation is x बराबर सिक्स एंड वाई बराबर zero. That means in this given pair of equation is coincident. यहाँ बात करते हैं सेकंड में क्वेश्चन नेक्स्ट एग्जांपल में। तो यहाँ पे देख सकते हैं graphically find the following pairs of equation has no solution, unique solution या इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन। तो हम लोग यहाँ पर इसको पहले रिप्रेजेंट करेंगे इक्वेशन को, और यहाँ पे आप देख सकते हो five x minus eight y plus one और सेकेंड इक्वेशन है three x minus twenty four by five y plus three by five. तो हम यहाँ पर फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो आप देख सकते हैं इक्वेशन आ गई। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इक्वेशन वन है with the same as equation one, hence the lines represent the equation one and equation two are coincident. तो यहाँ पे इक्वेशन जो हमारी सेम हो गई तो इनका रेशियो जो होगा वो सेम हो जाएगा, और तो ये रेशियो सेम हो जाएगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि have a infinitely many solution.
नेक्स्ट बात करते हैं six. Champa went to a sale to purchase some pants and skirts. When her friends asked her how many of each she had bought, she answered the number of skirt is two less than twice the number of pants purchased. तो इसको हम लोग इक्वेशन से रिप्रेजेंट करेंगे तो y equal to two x minus two. इसी तरह से also the number of skirts is four less than four times the number of pants purchase and help her friends to find how many pants and skirts Champa bought. तो y equal to हमारा हो जाएगा two x minus four, four x minus four कौन सा इक्वेशन। तो हमने यहाँ पे x माना है पैंट्स को और इस स्कर्ट्स को माना है y। Then equation y बराबर टू एक्स माइनस टू और y बराबर फोर एक्स माइनस फोर। तो यहाँ पे अब हमें यहाँ पे टेबल बना ली। इस टेबल अकॉर्डिंग x की वैल्यू पुट करेंगे टू एंड ज़ीरो, तो y की वैल्यू हमारी आ जाएगी टू एंड माइनस टू। फिर x की वैल्यू पुट करेंगे ज़ीरो एंड वन, तो y की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर फोर और ज़ीरो। अब यहाँ पर हम इक्वेशन को लिखते हैं y बराबर टू एक्स माइनस टू, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं this one is equation two x minus two, और इस तरह से फिर नेक्स्ट इक्वेशन y बराबर फोर एक्स माइनस फोर, तो ये इक्वेशन जाएगी फोर एक्स माइनस फोर की। तो यानी हमें यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो मिल रहा है वो हमारा मिल रहा है क्यू पॉइंट, जो कि क्या है कॉमन है बोथ पॉइंट्स में। तो हमें जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे जो कंसेप्चुअल आपको याद रखना है, इसको याद रखना है आपको कि कम A one upon A two not equal to B one upon B two है, तो intersecting line that is algebraic one solution. Then A one upon B E two, B one upon B two, C one upon C two coincident line जो कि इन्फिनाइटली मेनी सोल्यूशन, और A one upon A two equal to B one upon B two not equal to C one upon C two parallel line, there have a no solution. तो यहाँ पे आप ये कंपेयर द रेशियो आपको ध्यान रखना है और कंपेयर करके रेशियो से आप यहाँ पे इसके सोल्यूशन क्या होंगे ये आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। Thanks for watching and sharing.